हेलो दोस्तों, आज National Unity Day है, यानी कि राष्ट्रीय एकता दिवस। क्या आप जानते हैं कि आज के दिन हम राष्ट्रीय एकता दिवस क्यों मनाते हैं? क्योंकि आज हमारे महान freedom fighter, Bharat Ratna awardee, देश के पहले डेप्टी प्राइम मिनिस्टर, देश के पहले होम मिनिस्टर और देश के पहले इंफॉर्मेशन मिनिस्टर, उस महान इंसान का जन्म है जिन्होंने वर्गीस कुरियन को गुजरात भी भेजा था। वही वर्गीस कुरियन जिनकी वजह से व्हाइट रेवोल्यूशन, दूध की क्रांति भारत में आई और आज न जाने कितने किसान और कितने फैमिली जो हैं उसके वजह से अच्छा जीवन जी रहे हैं। साथ ही साथ उन्होंने देश के पहले इंडस्ट्रियल पॉलिसी को बनाने में भी बहुत अहम भूमिका निभाई। और क्यों मनाते हैं राष्ट्रीय एकता दिवस, ये सब तो बात हुई हुई। इसके अलावा जो एकदम दो बात बहुत इंपॉर्टेंट है वो ये है कि जब हमारा देश आज़ाद होने वाला था तो उस समय देश में क्या था, 565 प्रिंसली स्टेट थे, पाँच सौ पैंसठ राजघराने, जिनको अंग्रेजों ने ये कहा था कि अगर आप चाहें तो आप भारत में रहिए, भारत के साथ रहिए या फिर आप पाकिस्तान के साथ मिल जाइए। तो वहां पे जो है SARDAR VALLABH BHAI PATEL का बहुत ही इंपॉर्टेंट योगदान रहा। उन्होंने साम दंड भेद सबका इस्तेमाल किया और पाँच सौ बासठ जो राजघराने हैं उनको 15 अगस्त 1947 तक भारत में मिला लिया। उनका साथ दिया था secretary of India VP Menon ने, और वीपी मेनन ने इस पे एक किताब भी लिखी थी, INTEGRATION OF PRINCELY STATES। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां से भी क्वेश्चन बनता है। तीन जो है राजघराने रह गए थे, जम्मू कश्मीर, हैदराबाद और जूनागढ़, जिसको फिर SARDAR VALLABH BHAI PATEL ने अपनी सूझबूझ की वजह, वजह से जो है वो भारत में शामिल कर लिया। और इसीलिए उनको जो है मतलब उनके जन्मदिन पे जो है हम, अ, ये National Unity Day मनाते हैं, राष्ट्रीय एकता दिवस। उनका ये भी मानना था कि जो भारत है वो मजबूत नहीं रह सकता अगर यहाँ पे एक स्ट्रांग all India services ना हो। तो उन्होंने उसके लिए भी बहुत काम किया। इसलिए क्वेश्चन भी बनता है कि किसको हम father of all India services कहते हैं, तो उसका भी जवाब है SARDAR VALLABH BHAI PATEL, और उनके नाम पे ही जो है हैदराबाद में आईपीएस की ट्रेनिंग सेंटर है। जो है SARDAR VALLABH BHAI PATEL, उनका जन्म जो है 1875 में आज ही के दिन हुआ था, नाडियाड डिस्ट्रिक्ट गुजरात में। और उन्होंने फिर बाद में वकालत की पढ़ाई की और उसके बाद वो वकील बन गए। लेकिन जब गांधी जी से उनकी मुलाकात हुई खेड़ा सत्याग्रह में, तो उनका जीवन जो है परिवर्तन आया उनके जीवन में, और उन्होंने खुद को देश के लिए समर्पित कर दिया। उन्होंने इंपॉर्टेंट जो फ्रीडम, अ, मूवमेंट है उसमें हिस्सा लिया और 1931 में वो इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट भी रहे।
बाद में अच्छा एक चीज और पूछा जाता है कि जो वल्लभ भाई पटेल हैं उनको सरदार का टाइटल कब मिला था? तो 1928 Bardoli Satyagrah जो गुजरात में हुआ था उसमें उन्होंने किसानों की काफी मदद की थी और इसलिए वहां के किसानों ने उनको सरदार की उपाधि दी थी। तो दोस्तों उम्मीद है अब आपको समझ में आया होगा कि क्यों हम 31 October को National Unity Day यानी कि राष्ट्रीय एकता दिवस मनाते हैं, क्योंकि आज ही के दिन 1875 में SARDAR VALLABH BHAI PATEL का जन्म हुआ था और जिन्होंने भारत को एक रखने के लिए जो 565 राजघराने हैं उनको साम दंड भेद सबके इस्तेमाल से जो है भारत में ही रखा, बाहर जाने नहीं दिया। और साथ ही साथ उनका ये भी मानना था कि भारत जो है स्ट्रांग नहीं रह सकता अगर एक मजबूत all India services यहां पे ना हो। तो इसलिए उनको जो है मतलब pattern of Indian civil services भी कहते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है दोस्तों। और जैसे कि मैंने बताया कि उन्होंने ही वर्गीस कुरियन साहब को गुजरात भेजा था और जिन्होंने अमूल का नींव रखा और इंडिया में व्हाइट रेवोल्यूशन हुआ। और 2018 में उनके याद में ही स्टैच्यू ऑफ यूनिटी बनाया गया है जो कि 182 मीटर है और जिसके स्कल्पचर मतलब स्कल्पचर किसने तैयार किया, आरवी सूत्र ने तैयार किए। तो ये सब इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं और हर एग्जाम में जो है एक दो फेमस पर्सनालिटी पे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो SARDAR VALLABH BHAI PATEL पे तो क्वेश्चन बनना लाजमी है। Thank you दोस्तों।